हेलो गाईस हम आज आप लोगों के लिए लेकर आए हैं इस्टार्ट करने जा रहे हैं सहचिक सत्र 2021 के लिए जो अगरवाल के अंस्वाट पेपर्स हैं उनके मेद का नोर्स तो गाइस कच्छा दस गड़ित जो की बोर्ड पेपर्स हैं उनके हम 2020 का फर्स्ट नंबर से टी स्टार्ट करने जा रहे हैं हम इसमें आप लोगं को केविल अंसर सी बताएंगे कोश्चन्स अपने अंसर पेपर पर देख लीजिए जैसे इस प्रकार से एक कोश्चन दिया गया है फर्स्ट नंबर में सेट संदोचार बीस सेट फर्स्ट नंबर एम बी केवल प्रसनपत्र गड़ित सभी खंड हल कीजिए समय तीन घंटा पंद्रा मिड होता है जिसमें पंद्रा मिड पेपर पढ़ने के लिए दिये जाते है तो इसका कोश्चन नंबर फर्स्ट यह है का फर्स्ट का का हर के तू यम इंटू फाइफ यन के रूप आधार पर ग्याद कीजिए 1458 बटे 1250 का दसमलब प्रसार कितने स्थानों तक होगा इसका हल देख लेते हैं यह दिया गया है 1458 बटे 1250 1458 बटे इसको हम तोड़ लेते हैं 1250 को टू इंटू फाइफ इंटू फाइफ इंटू फाइफ इंटू फाइफ इंटू फाइफ के रूप में फिर इसको पिर हम इसमें उपर परिम्यकरण करा लेते हैं इस प्रकार से इसको द्यान से देख लीजिए फिर 11664 बटे दो गुड़े पांच की घाथ चार फिर ग्यारा हजार छेसर चोंसट बटे दसकी घाच चार इसकल टू 1.1664 दसमलों के चार इस्थान तो इसका अंसर है तो इसका राइट अंसर है चार अगला कोश्चन चित्र में प्रदर्सित बहुपत के ग्राप के आधार पर बहुपत के सुन्यांग हो गे इसका हल देख लेते हैं ये है इसका एक सच ये है बाइच बीच में मूल बिंदू ग्राप के आधार पर बहुपत के सुन्यांग चार अरथा एक सच पर ग्राप के प्रद्षेदन बिन्यों के संख्या तो इसका राइट अंसर है चार आपसन नमर फोर त्रिबुज A, B, C अगला त्रिबुज A, B, C और त्रिबुज D, E, F ऐसे त्रिबुज हैं कि A बटा D, E is equal to B, C बटा E, F is equal to A, C अपान D, E, F is equal to 4 अपान 9 तो त्रिबुज A, B, C का चेत्रपल बटे त्रिबुज D, E, F का चेत्रपल का मान क्या होगा हल त्रिबुज A, B, C तत्था त्रिबुज D, E, F में A, B बटे D, E is equal to B, C बटे E, F is equal to A, C बटे D, F is equal to 4 बटे 9 तब त्रिबुज A, B, C का चेत्रपल बटे त्रिबुज D, E, F का चेत्रपल इसका एंसर है 16 बटे 89 यानि आफसर नमबर थार्ड अगला घा नमबर यद साइन थीटा माइनस कॉस थीटा इसका जीरो तो साइन की घाच 4 थीटा प्लस कॉस की घाच 4 थीटा का मान होगा बहुत important question है देखते हैं को यह साइन थीटा माइनस कॉस थीटा इसका जीरो तो साइन थीटा बराब कॉस थीटा शाइन थीटा बटे कॉस थीटा इसकल तू बन तैन थीटा का मान 45 तब, sin की घात 4theta plus cos की घात 4theta J、ming rational 2 sin 45 की घात 4 plus cos 45 की घात 4 और sin 45 का मान कितना होता है one upon root two की घात 4 plus cos45 लीकी का मान one upon root two की घात 4 तब हम इसका root का इस रोट की गाथ 4 से गुडा करेंगे तो इसका रूट गाभ हो जाएगा इसको और गाभ हो फिर 2 बचेगा 2 2 4 1 अपान 4 प्लस 1 अपान 4 इसकल 2 1 प्लस 1 2 अपान 4 तो एंसर इसका 2 पान 4 इसकल 2 1 अपान 2 यहने अंसार नमबर सेकेंड वन अपान टू गहा बिंदु तीन कॉमा चार की बाई अच्छ से दूरी होगी आपसन है फर्स्ट एक इकाई सेकेंड है तीन इकाई थर्ड है चार इकाई फोर्थ है पांच इकाई बिंदु तीन कॉमा चार की बाई अच्छ से दूरी बिंदु का यक्स निर्दे सांग इसकल टू थरी जब बाई अच्छी से दूरी पूछी आती है तो यक्स लिया जाता है निर्दे संग जब यक्स अच्छी से दूरी पूछी आती है तो बाई निर्दे संग लिया जाता है तो इसका अंसर होगा तीन यानि सेकेंड वाला नेक्स्ट चा बावन पत्तों की फेटी गई तास की गड़ी में एक पत्ता निकाला जाता है इसके इकका नहीं होने की प्रायक्ता होगी आफसन है एक बटे तेरा सेकेंड एक बटे चार थर्ड तीन बटे चार फोर्थ बारा बटे तेरा हल तास की गड़ी में पत्तों की संख्या यन बरावर फिप्टी तू यानि बावन गड़ी में इकों की संख्या यन इ बरावर चार गड़ी में से एक चुने पत्ते के इका होने की प्रायक्ता पE इसकल तू यानि अपन याने इस is call तू 4 अपन 52 इसकल तू वान अपन 13 चुने गए पत्तों की इका नहीं होने की प्रायक्ता पी वारावर 1 माईनस पE 1 minus 1 upon 13 is equal to 13 minus 1 upon 13 is equal to 12 upon 13 answer number 4 12 upon 13 इसका सही विकल्ब है 4 number हल second number सभी खंड कीजिये इसका question number का है के किस मान के लिए यूगपस समी करणो 3x plus y is equal to 1 तथा bracket 2k minus 1 bracket x plus k minus 1 bracket y is equal to 2k plus 1 का कोई हल नहीं है इसमें figure दिया गया है AC into BD और ही ये second वाले का figure है खंड नमबर का फर्स्ट में है ये समी करण 3x plus y is equal to 1 समी करण नमबर फर्स्ट सेकेंड 2k minus 1 x plus k minus 1 y is equal to 2k plus 1 समी करण नमबर 2 समी करण 2 से समी करण 1 से a1 बरावर 3 b1 बरावर 1 c1 बरावर minus 1 समी करण 2 से a2 is equal to 2k minus 1 b2 is equal to k minus 1 c2 is equal to minus bracket 2k plus 1 समी करण 1 बाद दो के कोई हल नहीं होने की स्थित में a1 बाद a2 is equal to b1 बाद b2 b1 बाद b2 is equal to c1 बाद c2 से अब a1 बाद a2 is equal to b1 बाद b2 is equal to 3 upon 2k minus 1 is equal to 1 upon k minus 1 is equal to 3 bracket k minus 1 is equal to 2K minus 1 3K minus 3 is equal to 2K minus 1 is equal to 3K minus 2K is equal to 3 minus 1 K is equal to 2 answer K is equal to 2 इसका उत्तर है अगला कोशिन खा चित्र में AO बटे OC is equal to BO बटे OD is equal to 1 upon 3 इसका हल है खा नमबर चित्र में AO बटे OC is equal to BO बटे OD is equal to 1 upon 3 इस फिगर को ध्यान से देखिये और समझिये जिसमें DC दी गई है 1.5 cm यानि यह वाली और तब तिर्भुज AO बटे तिर्भुज DOC AO बटे OC में इसलिए तिर्भुज AB बटे DC बराबर AO बटे OC अब AB बटे DC DC कितना दिया गए है 1.5 cm AB AB कितना दिया गए है AB बटे 1.5 इसका एंसर है नेक्स्ट गाह नम्बर अन्डरूड 3, 10, 12 डिगरी काट 45 डिगरी काट 60 डिगरी 10, 78 डिगरी का मान ग्याद कीजिए गाह नम्बर अन्डरूड 3, 10 12 डिगरी 45 डिगरी काट काट 60 डिगरी और 10, 78 डिगरी डिगरी कौन्स कहते हैं यहाँ चूँकि 10, 90 मैनिस थीटा होता है काट थीटा तो अन्डरूड 3 इंटू 10, 12 काट 45 कामान एक होता है काट 60 कामान एक बटे रूट 3 होता है इन्टू 10, 90 मैनिस 12 डिगरी 10, 12 इन्टू काट 12 10, 90 मैनिस थीटा काट हो जाएगा फिर 10, 12 इन्टू काट होता है 1 अपान 10 काट होता है 1 अपान 10, 12 डिगरी यह दुन आपस में कट जाएंगे तो एंसर 1 आएगा नेक्स्ट टेगनामेंट्री बहुत ही सरल सब्जेक्ट है इसमें क्यों फिरी के नंबर होते हैं यह कभी कभी कनफ्यूज भी करता है इसको अच्छे से तयार कर लीजें और अगला कोश्चन है घा नंबर एक लीप बर्स में 52 रविवार होने की प्राइक्ता ग्याद कीजिए एक नंबर के लिए कोश्चन दिया गया है इसका हल है एक लीप बर्स में यानि 306 दिन होते हैं तो अर्थात 52 तथा दो दिन होते हैं इन में से 1 जोड में या 6 एक दिन रविवार होता है तो बर्स में 53 रविवार होंगे 6 एक दिन के रविवार होने की प्राइक्ता दो बटे 7 है सीधा सा इसका उत्तर है दो बटे 7 नेक्स्ट जो नेक्स्ट कोश्चन है अगले दो नमबर के लिए पूछे आते हैं कोश्चन नमबर थार्ड सभी खंड कीजिए जिसका कोश्चन नमबर पहला है का उस समांतर स्रेणी के पदों की संख्या ग्याद कीजिए जिसका पर्थम पद चार तथा अंतिम पद उन्चास और सभी पदों का योग 265 है हल इसका सभी खंड कीजिए उस समांतर स्रेणी के पदों की संख्या ग्याद कीजिए जिसका पर्थम पद चार अंतिम पद उन्चास और सभी पदों का योग 265 है बहुत ही सिंपल कोश्चन है इस प्रकार की कोश्चन बहुत ही पूछे आते हैं हम आप लोगों को लिख लिख के नहीं बता रहे हैं इसमें बहुत टाइम लगेगा और वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा यदि आप लोग को कुछ भी क्वेरेश या कमेंड करना है कुछ भी पूछना है तो कमेंड बाक्स में करें कमेंड हम आपको रिपलाई पूछ रहा है पर्थम पद ए बरावर चार दिया गया है जिसका पर्थम पद चार अंतिम पद यल बरावर उन्चास एन सभी पदों का योगफाल यस एन पूछ रहा है यस एन दिया है 265 सुत्र अन इसक उल होँ एक आ है प्लस आ प्लस आ प्लस आ फ्लास प्लस आुछ ओंक प्लस केल को इधर लाएंगे फ्लस आ प्लस आ हीन प्लस आा मार्स बास आो इन्टो सुट छ इओंग दें सेकेंड येसे न बराओ येन बटे दू ब्राइकेट 2A प्लस येन माइनस 1 इंटो D येसे न दिया है 65, 265 इसकल टू येन बटे 2 ब्राइकेट 2 इंटो 4 प्लस 45 समिकरण एक से 265 इसकल टू येन बटे 2 ब्राइकेट 8 प्लस 45 कैची मल्टिपलाई होगी इसमें 265 इंटो 2 इसकल टू 53 इन इसकल टू 531 फिप्टी 3 इन इसकल टू 10 एंसर ये है इन इसकल टू 10 इसको रोक के वीडियो इसकी बिना किये हो देखें और आराम से हलकल ले नेक्स्ट नंबर संख्या 0.666 डॉट डॉट को पी बटे Q के रूप में प्रदर्सित कीजिए ये दो नंबर के लिए है क्वेश्ट नंबर खा इसका हल ये माना एक्स वरार दिया है 0.666 समीकर्ण नंबर फर्स्ट 10x इचकल्टू 6.666 समीकर्ण नंबर फर्स्ट अब समीकर्ण 200 समीकर्ण एक को गटाने पर 10x मानेस x इचकल्टू 6.666 मानेस 0.666 यानि 9x इचकल्टू 6 इचकल्टू 6 बटे 9 x इचकल्टू 2 अपान 3 जो की पी बटे Q के रूप का ही रूप है नंबर गा ब्रत्य के ब्यास एबी की सिरे एब बराबर मानेस 2 कॉमा मानेस 7 तथा इबरावर अब ब्रत्य की तरिज्या तथा केंदर के निर्द्यसांग ग्याद कीजिए हल अब गान नंबर चूक एबी ब्रत का ब्यास है तो एबी यह दिया गया मैनस 2 काउँ मैनस 7B 1 काउँ मैनस 11 इसलिए तरिज्या होगी र बराबर 1 अपन 2AB र बराबर 1 अपन 2 अंडर रूट X2 मैनस X1 का होल स्कॉर प्लस Y2 मैनस Y1 का होल आप स्कॉर बेचकी दूरी वाल सुत्र 1 अपन 2 अपन 2 अंडर रूट मैनस 11 अपन 47 का होल आप स्कॉर प्लस 1 अ प्लस 2 का होल आप स्कॉर इसकोल तू 1 Âपन 2 अंडरूरट माइस 4 का होलाफशकार प्लस 3 का होलाफशकार इसकोल तू 1 अपन 2 अंडरूर 16 प्लस 9 आरवर 1 अपन 2 अंडरूर 25 आरवर 5 अपन 2 सेंटिमेटर यह इसके त्रेज्ज आए है पके अंदर C के निर्दे संग x1 प्लस x2 बटे 2 ये इसका सूत्र है निर्दे संग याद करने का कॉमा y1 प्लस y2 बटे 2 x1 कितना दिया गया है? मैनस 2 प्लस x2 दिया गया है? प्लस 1 बटे 2 कॉमा y1 कितना दिया गया? मैनस 7 प्लस y2 बटे 2 के अंदर C के निर्दे संग is equal to minus 1 upon 2 कॉमा मैनस 9 अंसर नेक्स्ट दस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले ब्रत्य की एक जीवा AB ब्रत्य के केंदर पर नब्यांस का कॉन बनाती है लगू ब्रत्य खंड का छेत्रपल गयाद कीजिए प्लस नमबर ग्या अंसर घा यहां थीटा ब्राबर नब्यांस एबन इस्कॉल तू 555 इस्कॉल तू 78.55 सेंटीमीटर स्कॉर्ट अब तुरू ओवी का चेत्रपल वन अपन टू इंतू इंतू बुजा इंतू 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 10 इंतू 10 इंतू 10 इंतू 50 cm2 अब ACB लगुबरत खंट का चत्रपल इसकल तू OACB का चत्रपल माइनस तरभुज OAB का चत्रपल अब तरभुज OACB का चत्रपल दिया गए है 78.55 माइनस 50 cm is equal to 28.55 cm2 अगला सभी खंड हल कीजिए कोश्चन नमबर 4 कोश्चन नमबर का यूकलीड एलगोरोथिम का प्रियोग करके 426 तता 576 का मासा ग्याद कीजिए बाहुत हिसलर कोश्चन है इसको चुटकियों में लगा सकते हैं इसका हल देखते हैं क्योंकि 576 426 से बड़ा है इसलिए यूकलीड एलगोरिथम से इसलिए इसलिए 560 बराबर 426 गुड़े एक प्लस एक्सो पचास चुटकि एक्सो पचास नॉट इसकल टू जीरो इसलिए इसलिए 426 बराबर 150 गुड़े 2 प्लस 126 एक्सो पचास इसकल टू 126 गुड़े 1 प्लस 24 एक्सो चुटकि परावर 24 गुड़े 5 प्लस एक चुटकि परावर 6 गुड़े 4 प्लस प्लस जीरो सेस्पल जीरो आ जाये तब इंसर होता है इसलिए मासा पांसो चेतर 426 का छे आता है इसमें आप लोग समझ नहीं पाएंगे इसमें पांसो चेतर को 426 से भाग किया गया है ठीक है फिर उसके बाद सेस्पल एक्सो पचास बचा है फिर 150 को 426 से भाग किया गया है इसका सेस्पल 126 बचा है फिर 126 को 24 से भाग किया गया है तब इसका सेस्पल जो सुनने आया है इसलिए यहां पर हमारा मासा निकल आता है तो इसका मासा 6 है क ம किंऔ enacting on January 的 cris car सी शिद्ध की घना मेर अमेंट्री अजनली दिग्री फ्रटी है सिद्ध कीजिये कासज जीरो थीटा जी 1 डिग्री ग्लस साइनली डिग्री प्लससान फोर्ती हाइफ दिग्री और दिया है साइनली audio प्लस कॉस 60 डिग्री माइनस कॉस 45 डिग्री इसकल टू 7 बटे 4 दो नंबर के लिए कोस्चन है इसकाल देख से बाया पच लेचेस cos theta plus sin cos 0 plus sin 30 plus sin 45 into sin 90 plus cos 60 minus cos 45 is equal to 1 plus 1 upon 2 plus 1 upon under root 2 bracket 1 plus 1 upon 2 minus 1 upon root 2 is equal to 2 इन सब पोहल कर लेंगे इसमें 3 upon 2 plus under root 1 upon 2 एक bracket में प्लस इसको हल करेंगे 3 upon 2 minus 1 upon root 2 एक bracket में 3 upon 2 का whole square minus 1 upon 2 1 upon root 2 का whole आप इसका is equal to 9 upon 4 minus 1 upon 2 equal to 9 minus 2 upon 4 7 upon 4 दान पच ढवार अरेचस इड़्देट प्रूब्ड अगला कोस्चन गा नंबर बिंद्यों तीन माइनस तीन तथा नौ काम नौ को मिलाने वाले रेखा कंड को सम्त्रिभाग करने वाले बिंद्यों के निर्देशां ग्याद कीजिए है इसका हल दिया गया है हल देख तो माना बिंद्यों ए बराबर तीन कमा माइनस तीन तथा बी बराबर नौ कमा नौ को मिलाने वाली रेखा पर दो बिंद्यों पी तथा क्यू रेखा ए बी को सम्त्रिभाजित करते हैं इसलिए एपी बराबर इसलिए एपी बराबर पी क्यू इसकल टू क्यू भी इसमें देख लीजिए एपी बराबर पी क्यू बराबर क्यू भी हो तब पी रेखा एबी को एक बटा एक अनपाथ दो तता क्यू दो नपाथ एक के नपाथ में विभाजित करेगी इसलिए P बार M1 X2 प्लस M2 X1 बटे M1 प्लस M2 कमा M1 by 2 प्लस M2 by 1 बटे M1 प्लस M2 से चो कि M1 M2 इसकल तो 1 अपान 1 रेस्यो 2 इसलिए P बार 2 इंटो 3 प्लस 1 इंटो 9 अपान 1 प्लस 2 कमा 2 इंटो 6 1 इंटो 1 इंटो 5 इंटो 9 इसलिए 15 अपान 3 कमा 3 इंटो 5 कमा 1 इसलिए प्रकार Q के लिए M1 प्लस M2 Iskल तो इंटो 1 प्लस M2 इसलिए बार 2 गुड़ नव प्लस E गुड़ 3 बटे 2 बलस 1 कमा दो गुड़े नव प्लस एक गुड़े मानस तीन बटे दो प्लस वन इसकल्टू 21 अपान 3 कॉमा 15 अपान 3 इसकल्टू 7 अपान 7 कॉमा 5 पी आया है इसमें 5 कॉमा 1 क्यू आया है 7 कॉमा 5 अगला घा नमबर 12 सेंटीमीटर वाले त्रिज खंड का कोंड एक्सवीशन से इस त्रिज घंड को इस प्रकार मोड़ा जाए कि उसके दो किनारे वाली त्रिज्याओं को एक साथ जोड़कर संखु प्राप्त होता है संखु का आयतर ग्याद कीजिए एंसर गा त्रिज घंड पीकी वार के त्रिबूच पीकी वार से कोड क्यूपी ओ इसकल टू एक्सवीशन्स बटे दो इसकल टू साड़ें पीकी वार बार सेंटीमेटर वो क्यू पूच रहा है पीयो क्यूवार पर लंब है जो पीयो दिया है वो क्यूवार पर लंब है जो बीच में रेखा किची गए है नितल जो द्रिबूपत्या सिपट है वोगा क्या तिस व दिखत इसाथे से ग्यूप तो ईसकल टू उक्यू बार से दो गुड़े ओक्यू बरावर 12 रूट 3 सेंटीमीटर दोनों त्रिज्याओं को मिलाने पर बने संखों की परिद 2 पाई आर बरावर 6 रूट 3 आर बरावर 6 रूट 3 बटे 2 पाई इस उकल तू 3 रूट 3 बटे पाई सेंटीमीटर सरे पाई सेंटीमीटर 12 सेंटीमीटर है इसलिए इसकार बरावर 7 रूट 3 बटे हैं इसकार रूट का आज स्कवाइर्स कोई यल स्कॉर 12 का होला फिसकॉर मांनस ऐस्कॉर 3 artif का होला कि गगार 24 मीनस 27 फिसकॉर 5 का म्ड थीन सी हौワला को होला कि इसकॉर is equal to 144 minus 8.59 का होला पी स्क्वार अब 144 minus 17.79 is equal to 17.21 ह बराबर अंडरूर 17.21 is equal to 8.88 सेंटीमेटर अब संखु का आयतन 1.3 πR2H 1.3 into πy स्क्वार अब 14.0 का हुलाब अब 14.0 का हुलाब अब 14.0 1.041.65 2 цел सक्वार अब 5.0 2 जोag 8.24 हुइत दाइए पंचान्वेशंटीमेटर स्क्वार अप्न पचेशंटीमेटर स्क्वार क्यूब लगभग पांच राट सो पच्छी सेंटीमीटर क्यूब लगभग अगला हल कोश्चन नम्र पांच का का दिग्यात बहुपद ब्राइकट 6x2-3-7x के सुन्यांग ग्यात कीजिए तथा बहुपद के गुड़ांकों तथा सुन्यांकों में संबंधों की पुष्ट कीजिए यह चान नमबर के लिए कुश्चिन है दिग्यात पाउपद की नमबर पांच का का यह दो है शिक्सकार माइनस 7-3 इसकल्टू शिक्षषट स्कार माइनस 9 एक्स प्लस 2 एक्स माइनस 3 इसकल्टू 3 एक्स ब्राइकट 2 एक्स सिरी देखो मान साथ एक अगर इसमें हम प्लस भी कर देते तो इसका मान थे रहेगा इसलिए इसमें 3 x वान ले लिए गया है 3x तो बचात ना 2x आण 3 दी जान नाइन टो मान एक्स थ्री प्लस इसमें वन कावन ले लिए गया है बचाए 2x-3 अब 2x-3 ब्राइकट में 3x plus एक माइनस तीन बटे दो एक में एक प्लस बन बटे तरी इनको हल करने पर ये हमें मान प्राप्त होगे तो ये सुन्यांक जो है इसके तीन बटे दो तथा माइनस एक बटे तीन बहुपससे ए बरार यक्स सुकार का गुणांग 6 बी बरार यक्स का गुणांग माइनस 7 सी अचर्पद बरावर माइनस 3 सुन्यांको का योग 3 बटे 2 माइनस एक बटे 3 बरार 9 बावर 9 माइनस दो बटे 6 बरार 7 बटे 6 बरार माइनस बी अपान ए सुन्यांको का गुडन भल तीन बटे दो गुड़े माइनस एक बटे तीन बरावर माइनस एक बटे तीन इसकल तु सी अपान ए सुन्यांकों का यानि बीपान है सुन्यांकों का गुड़न पर सी अपान है अगला कोशन खा नंबर सिद्ध कीजिए कि ब्रत पर बाह बिन्दू से खीची गए इस परसियां केंद्र को बाह बिन्दू से मिलाने वाले रेखा से बरावर कोंड बनाती हैं चित्र में कोड़ ओवी बरावर सो डिग्री सेल्सियस तो कोड़ एपी ओग्याद कीजिए कि यह कि इसमें कोड़ कि एओ बी दिया है सो डिग्री सेल्सियस यह सो डिग्री कि चित्र से कोड़ ओवी तथा ओवी बी पी में एपी तथा बी दोइस परसियां किछी गए है तो एपी परावर बी पी इस अर्सियां बाह बिन्दू से ओव यह बरावर ओवी एकी ब्रत्थ की तरज्याएं ए ओए बरावर ओबी एक ही ब्रतिकी तरजाये हैं ओपी बरावर ओपी उभेजनिश्ट रेखा यह दोनों में है सरवांगसंग मिंदूओं के नियम से भुजा माइनस भुजा माइनस भुजा तरभुज ओए पी सरवांगसंग तरभुज ओबी पी सरवांगसंग तरभुजो के संगत भागों के नियम से कोड ए ओपी बरावर कोड बी ओपी बरावर सो बटे दो बरावर पचास अंस इस चूं की कोंड ओय लंब एपी कोंड ओय पी बरावर नब्बे अंस कोंड एपी ओ बरावर कोंड बीपी ओ बरावर नब्बे माइनस पचास बटे दो बरावर चालिस बटे दो इसकल्टू बीस अंस कोंड एपी ओ बरावर बीस अंस उत्तर आगला कोशिन गान नमबर सिद्ध कीजिए कॉसे बटे 1 माइनस 10 है माइनस साइन स्कॉार है बटे कॉसे माइनस साइन है बराबर रहसे कॉसे बटे साइन है लहस बायाँ पच कॉसे माइनस कॉसे बटे 1 माइनस 10 है माइनस साइन स्कॉार है बटे कॉसे माइनस साइन बराबर कॉसे तेन बराबर 1 माइनस साइन है बटे कॉसे माइनस साइन स्कॉार है बटे कॉसे माइनस साइन कॉस कॉस कॉसे स्कॉार है कि बट्टे को से माइनस साइन स्क्वारे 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 बट्टे को से माइनस साइने कैची मल्टिप्लाई को से प्लस साइने ब्राइकट को से माइनस साइने बट्टे को से मने सगीं क कट से काये बचेगा से मक हुई गुपनी काया बचेगा से फिलस ने बराबर दायां पत्च यह लुववर आहे हैं है अगला बाइख स्धे लिए गया है तो उउसना कमाता अधि कृछे थी खेख चयारु का देखते हैं है कि कुश्चिन नमबर छे सभी खंड हल कीजिए दो अंकों की संख्या में दहाई का एक एक संख्या में चौण घंड जय तो संख्या अंक पलट जाती संख्या गैद कीजिए देखिए दाइएक एक है वाई संख्या जो होती वह 10x प्लस y मानी जाती है अंक पलटने पर संख्या 10y प्लस x हो जाएगी यानि x के पास y के पास y के पास x प्रस्णा उनसार x बराबर 3y प्रस्ण में क्या बताया गया था यदि संख्या में से 54 दहाई कांग 11 से 3 गुना है तो प्रस्णा उनसार्थ xy बराबर 3y समिकार नंबर फर्स्ट तथा 10x प्लस y माइनस 54 बराबर 10y प्लस x 10x प्लस y माइनस x माइनस 10 by बराबर 14 नंब x माइनस 9 by बराबर 144 नंब कामनले लेगे x minus y बराबर 14 x minus y बराबर 9 नंब च्रका 14 x minus y बराबर 6 3 by minus 5 बराबर 6 तो 2y बराबर 6 तो 2 बराबर 3 x बराबर 3 यंटू 3 इसक्वलुक्टु 9 संक्या 10x प्लस y तो 10 इंटू एक्स प्रावर 9 10 इंटू 9 प्लस बाई प्रावर 3 प्लस 3 इसकोल टू 90 प्लस 3 अभिष्ट संख्या 93 अगला कोश्चन खा नंबर एक प्रत्ताकार कमरे के उपा अरद गोला कार गुंबज है उसका कुल भीतरी आयतन 48-510 मीटर क्यूब है ता भीतरी ब्यास उसक जाएगा कि इसमें इस प्रकार से चित्र बनाई गया ठीक है मानक कमरों की त्रिज्य आर है कि आर मीटर है बेलनाकर भाग की उचाई आर मीटर कुक कमरे का भीतरी आयतन 48-510 मीटर क्यूब है इसलिए अरद गोला प्लस बेलनाकर भाग का आयतन 48-510 मीटर क्यूब ₹ इस क्यूब प्लस पाई अर इसकूइर यस बरावर 48-510 यानि अरद गोला प्लस बेलनाकर भाग बरावर 48-510 इसमें कामन ले लेगें पाई-अर स्कॉर तो बचेगा दो बटे तीन पाई आर प्लस एच बरावर अर्तलीसर पांत्सों दस तो बटे साथ पाई का मान आर इसकॉर बच्चा टू आर बटे थ्री प्लस एच बरावर भी आर है चाही जो है बेलना करवा की आर मीटर है तो एच बरावर आर पांच बटे तीन आर क्यूब बरावर बाइस सो पांच गूड़ साथ इसको काटेंगे पांच से तो त्वश gy बटे चार्स औकतालीस आएगा आर क्यूब बरावर चार्स औकतालीस गुड़े थ्री गुड़े सेवन तो आर क्यूब बरावर 21 गुड़े 21 गुड़े 21 बरार क्यूब बरावर 21 कहीं का तीन अब आर बरावर 21 संटीमीटर क्यूब क्यूब इधर भी क्यूब है उधर भी क्यूब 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 कट जाएगा आर बरावर 21 संटीमीटर आएगा पूरे कमरे की उचाहिए 2 बार बराबर टू इंटू टूटीवन यानि 21 इसका एंसर है बैलस मीटर अगला कुश्चन एक प्रकास इस्थम्ब के सिखर से देखने पर समुद्र में दो जहाजों के अबनमन कौन करमसा 30 संस दा 45 संसे यद प्रकास इस्थम्ब के एक ही और एक जहाज दूसरे जहाज के पीछे-पीछे 50 मीटर दूरी पर हैं थीक पीछे 50 मीटर दूरी पर हैं तो समुद्र से प्रक प्रकास इस्थम्भ यह यह प्रकास इस्थम्भ है इसको ध्यान से फिकर को देखिए तो समझिए माना प्रकास इस्थम्भ यह तथा भी जहाजों की स्थितियां हैं अब बराधर प्रकास मेटर तृबज भी बराबर टे थिकंड फिक्यौ बराबर टे पिक्यौ अब बराबग फिकंड बब्र कुट Und बराबर एक बटे रूट 3, रूट 3 PQ बराबर AB प्लस PQ, समीकट नमबर 1 से, अब PQ, अन्डर रूट 3 मैंस 1 बरावर 50, अब PQ बरावर 50 बटे रूट 3 मैंनस 1, अब इन्टु, पुरास में गुडा करेंगे, रूट 3 प्लस 1 बटे रूट 3 प्लस 1 की तो 50, ब्राइकर रूट 3 प्लस 1 बटे 3 मैंनस 1, 2 PQ बरावर 50 बटे 2, अन्डर रूट 3 प्लस 1, प्रकास सिस्थम की उचाई 25, अन्डर रूट 3 प्लस 1 मीटर, अगला कोशन, गा, निम्न के साराणी में 400 नमी लेंपों का जीवन काल बिवन दिया गया है, मत दिका बहु लग गया, ये भी कोशन कोई फाइदा नहीं है, इसको भी कट करते हैं, अगला, कोशन नमबर साथ सभी खंड कीजिए, ये कोशन नमबर आपके 6 नमबर के स्ट्याट होते हैं, कोशन नमबर इसका पहला है का, यूग पर समी करणों के यूग 3 एक्स प्लस 2 माइनस, माइनस 12 बराबर 0 तथा येक्स माइनस 32 प्लस 6 बराबर 0 को ग्राफ ही बीधि से हल कीजिए, तथा उस त्रिवुच का छेतरफल भी ग्याद कीजिए, जो रेखा येक्स अच्छ से बनाती हैं, कोशन नमबर साथ का हल का, यूग पर समी करण, यूग पर समी करण, 3 एक्स प्लस 2 बराबर 12, 2 बराबर 12 माइनस 3 एक्स, समी करण नमबर 1, यूग पर समी करण नमबर 1, यूग पर समी करण नमबर 2, समी करण 1 के लिए, यूग पर समी करण 2 के लिए, यूग पर समी करण 2 के लिए, इस फिगर को रपर बनाईए और ध्यान से इसमें समझी है अब इस ठल पी बराद 3,3 तरिबुज पी की वार में पी बराद 3,3 की बराद माइनस 3,0 ठीक है तो आर बराद 4,0 अब तरिबुज पी की वार का छेत्पल एक बटे दो एक सबन ब्राइकेट बाई 2 मानस बाई 3 प्लस एकस 2 बाई 3 मानस बाई 1 प्लस एकस 3 बाई 1 मानस बाई 2 अब तरिबुज का छेत्पल इसकोल टू 1 अपान 2 इस सुत्र को याद करने का बहुत ही अच्छा तरीका है 33,1 बारा यानि जो इसके अंदर बाई 1, बाई 2, बाई 3 रहते हैं तो इसमें ब्राइकेट में पहले 23,2,3 यानि 23,31,3,1 बारा, एक दो यह आप याद कर लिजिएगा अगला है इसको हल करने पे हमारा 21 बटे 2 बरगी का या आता है अथवा इसका दिया गया है समीकाण 2x बटे x-3 प्लस बन बटे 2x प्लस 3 प्लस 3 x प्लस 9 बटे x-3 ब्राइकेट 2x प्लस 3 इसकल तू जीरो x not इसकल तू 3 कॉमा मैनस 3 अपान टू के मूलों की प्रकृत गयाद कीजिए तता इसके हल भी कीजिए समीकर्ण 2x बट्टे x-3 प्लस 1 बट्टे 2x बट्टे x-3 प्लस 1 बट्टे 2x प्लस 3 प्लस 3x प्लस 9x बट्टे x-3 2x प्लस 3 इसकोल टू जीरो इसमें नीचे कामन ले लेंगे ल्सीम इसको हल करने पर इस प्रकार से हल करते रहेंगे करते रहेंगे तो हमारे x प्लस 1 बट्टे 0 x बट्टे 1 जो की x not is equal to 0 के बट्टे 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 अब एक के लिए 20 स्क्वार माइनस 4ac 20 स्क्वार 10 स्क्वार माइनस 4 इंटू a 4 इंटू bc 6 स्क्वार माइनस 96 इंटू फोर फोर जीरो से बड़ा है अध्थात मूल जो है हमारे बास तो भी कहें ठीक है अगला कोश्चन अगला कोश्चन खा नंबर त्रबुज ए बी सी को खीचे जिसमें ए बी बरावर 6.5 सेंटी मीटर कोड़ बी बरावर 60 अंस तथा बी सी वर 5.5 सेंटी मीटर कोड़ कोड़ ABC के समरूप कोड़ AEC की रचना कीजिए जिसकी बुजा कोड़ ABC की बुजाओं की तीन बटे दो गुनी है रचना के पद भी लिखिए है ठीक है यह इसका हल दिया गया है कोश्चन नंबर खा सेवन का खा इसे ध्यान से पढ़िए और समझिए यदि इसमें समझ में ना आए तो कमेंड पर पूछ लीजिए इसमें अगर हम समझाएंगे तो वीडियो ज्यादा बड़ा हो जाएगा इसलिए हम इसको कि आप लोगों के इस प्रकार्द से कि दिखा रहे हैं अगर ना समझ में आए तो कमेंड में पूछी अगला कोशन है अथवा में हें अब कर दोसरे बिरत के कैंठ से इस पर स्रिकावें रिचना कीजिए इस फर सियों की माप लिखे रिजना के पद लिखिये हो है है दो जफा चैनल नंबर सब्सक्राइब इस प्रिकार का इसमें यह अधूर चैनल नंबर さ प्रिक में गेगे ट्रामब्र satisf लबएं नमब्र रेखहरी प्रीट ल्मबर वकर्पर कट्रिया जिर्टांद season जो दोनों ब्रत्तों को कर्मसा PQ तथा RS पर काड़ता है चरण नमपर 4 AP, PQ, AP, AQ तथा BR, BS को मिलाना जो की दूसरे पर क्यंदों से खीची गई अविस्ट इस परसिया है मापने पर AP बराबर, AQ, AP और AQ बराबर हैं तो BR बराबर, BS ठीक है, यह हमारे रचना स्वाप थुई, यहाँ पर हमारे सन 2020 का जो सेड था, पूरा हल्क हो गया है, यह दि आप लोगों को कुछ भी कमेंट या कोई रिस पूछना है तो कमेंट पर पूछे, चैनल को लाइक कर लीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, उटने फ्रेंडों में ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा सेर कीजिए ठीक, अगले सभी हम सेटों पर दिर दिर से वीडियो बनाएंगे और डाल देंगे, जिसमें आप लोगों को समझ में आया, वो देख लीजिए, साइन्स का, इंगलिस का और मेथ के तीन बिसे पर हम वीडियो बनाते हैं, जो हाई स्कूल है, इसमें अनसाड पेपर के, तो आइस थैंक यू फार दिस वाचिंग वीडियो,